हेलो फ्रेंड्स, आपकी कामनी एक बार फिर हाजिर है आपके लिए एकदम नई रेसिपी लेकर के। तो फ्रेंड्स, आप सभी से मेरा निवेदन है कि अगर आपको मेरी वीडियो ज़रा भी पसंद आती हो तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और मेरे वीडियो को एक लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बिना देरी किए हुए करते हैं फटाफट से शुरू।
हम बनाएँगे पत्ता गोभी की बहुत ही स्वादिष्ट सी सब्जी, जो कि नॉर्मल सब्जी की तरह ही बनाएँगे, लेकिन बनाने का जो मेथड है थोड़ा सा अलग है, जिससे ये जो सब्जी है ना बहुत ही खास बनेगी और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आने वाला है। तो यहाँ पे मैंने एक पत्ता गोभी लिया है, दो प्याज और चार आलू, तीन से चार हरी मिर्च और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ ली हैं। आप यहाँ पे टमाटर ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने टमाटर को अभी स्किप किया हुआ है, क्योंकि जो पत्ता गोभी की सब्ज़ी है ना उसमें टमाटर मुझे नहीं अच्छा लगता है। अगर आपको अच्छा लगे तो डाल दीजिएगा। अब यहाँ पे कढ़ाई में मैंने डाला है सरसों का तेल और फटाफट से जब तेल गर्म हो जाएगा तो हम इसमें आलू ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स, जब भी आप आलू फ्राई करें ना तो पहले से आलू को धो करके सुखा करके ही तेल में डालिएगा। लेकिन हमें रेसिपी शूट करनी होती है ना, और फटाफट से ही मैंने आलू को धोया और सीधे तेल में डाल दिया है, तो इसीलिए मैं इसे कवर कर रही हूँ ताकि तेल शांत हो जाए, नहीं तो सारा जो तेल है ना वो छींटे गैस के ऊपर आ जाएँगे। बस एक दो सेकंड के लिए ही कवर किया है ताकि जो है ना तेल शांत हो जाए। आलू गीले थे तो एकदम जो तेल है ना वो बाहर आने लगता है। और अब हमें क्या करना है, खोल करके इसे पकाना है, फ्राई करना है। तो बस एक दो सेकंड के बाद हम बीच में इस तरीके से स्पेस बना लेंगे और लहसुन भी डाल देंगे। तो इससे क्या होगा, धीरे-धीरे हमारे आलू भी फ्राई होते रहेंगे और सब्जियां भी पक जाएँगी। तो अभी फ़िलहाल मैंने लहसुन डाला है और इन्हें हमें गोल्डन एंड ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेना है। और लीजिए लहसुन अच्छे से जो है हल्का सा सौते हो गया है, बस बीच-बीच में चलाते यहाँ पे ज़रूर रहना है। और इसी तरीके से हम अब इसमें प्याज डाल देंगे ताकि आलू भी पके और जो हम इसमें सब्जियां भी डाल रहे हैं ना वो भी पकती रहें। इससे जो टेस्ट आता है बहुत ही बढ़िया सोंधा सोंधा सा आता है और बहुत ही झटपट ये सब्जी बन जाती है। तो यहाँ पे मैंने प्याज ऐड किए हैं दो मीडियम साइज़ के, साथ में चार हरी मिर्च ले ली हैं जिन्हें मैंने बीच से फाड़ लिया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है हरी मिर्च खाना, मुझे इस तरीके से सब्जी खाएंगे ना, और ये जो हरी मिर्च है तेल में फ्राई होगी तो तीखी कम हो जाएगी। आप चाहे तो नॉर्मल कट करके भी डाल सकते हैं, लेकिन इस तरीके से मुझे अच्छी लगती है। और बस इसे हमने चलाते हुए भून लेना है और जब ये अच्छे सुनहरे हो जाएंगे, सारे चीज़ें, प्याज भी अच्छे से पक जाए, आलू भी हल्के सुनहरे हो जाए, तब हमें इसमें पत्ता गोभी ऐड कर देना है। तो लीजिए हमने पत्ता गोभी ऐड कर दिया है। और जब पत्ता गोभी सारा हम इसमें ऐड कर देंगे ना तो कढ़ाई भर जाएगी, ये देखिए, क्योंकि पत्ता गोभी जो है ना बहुत ही फूला फूला होता है। और अब हमें क्या करना है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो कढ़ाई इतनी ज़्यादा भर गई है ना पत्ता गोभी से कि इसे अलट पलट करना भी बहुत ही मुश्किल हो रहा है। तो यहाँ पे कढ़ाई थोड़ी बड़ी लीजिएगा ताकि अच्छे से चलाते बन जाए। और मैं हल्के हाथों से इसलिए भी कर रही हूँ ना क्योंकि ये जो कढ़ाई है नॉन स्टिकी वाली है, इसमें करछी के जो निशान पड़ जाते हैं ना फिर बहुत ख़राब लगते हैं देखने में। तो चलिए बिना नमक मिर्चा कुछ डाले इसे कवर करके पकने देंगे। तो बस इसे दो तीन मिनट के लिए हमने पका लिया है। और ये देखिए जो भी इसमें से पानी छूटना था ना वो छूट गया है और ये क्वांटिटी में कम भी हो गया है। और बस इस तरीके से हम इसे भी चला लेंगे। तो लीजिए हमारी सारी चीज़ें फ्राई हो गई, यानी अच्छे से तेल में भुन गई हैं। आलू भी पहले हमने भून लिए थे, प्याज भी भुन गया, हरी मिर्च भी भुन गई, लहसुन भी भुन गया है। अब यहाँ पे पत्ता गोभी को भी हमने तेल में फ्राई कर लिया है। और इस तरीके से जो सब्ज़ी है ना, नॉर्मल सब्ज़ी से बहुत टेस्टी बनती है। तो चलिए अब इसमें हम डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार, बहुत थोड़ा सा हल्दी पाउडर, लगभग आधा छोटा चम्मच के करीब डालिएगा। साथ में यहाँ पे डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर और मैंने यहाँ पे डाली है काश्मीरी लाल मिर्च। आप अपने अकॉर्डिंग मिर्च की मात्रा जो है कम ज़्यादा कर सकते हैं। चलिए आधा छोटा चम्मच के करीब गरम मसाला ऐड कर रही हूँ। बस मसाले बहुत ही सिंपल और हल्के ही डालने हैं, ज़्यादा मसाले नहीं डालने हैं। कभी-कभी क्या होता है ना, हम बहुत ज़्यादा हाई मसाले कर देते हैं सूखी सब्जी में। इससे क्या होता है ना कि जो सब्जी का रियल टेस्ट यानी पत्ता गोभी जो होती है ना, उसका टेस्ट बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। सब्जी टेस्टी की जगह मसाले ज़्यादा होने के कारण अकराने लगती है, यानी बहुत हाई मसाले हो जाते हैं, तो वो नहीं करना है। सूखी सब्जी में नॉर्मल सिंपल मसाले रखिएगा। बस जो इसे भूनने का तरीका है ना वो समझ लीजिए, बहुत ही टेस्टी सब्जी बना करके तैयार करेंगे। और मसाले मिक्स करने के बाद अच्छे से कर देंगे कवर और इसे हम पकने के लिए छोड़ देंगे। तो लगभग हमारी सब्जी पहले ही 50 टू 60 परसेंट पक चुकी थी। अब हमने यहाँ पे जो 40 परसेंट जो कमी थी ना वो भी हमने अब पूरी कर ली है। और बस अब हम इसे चलाते हुए एक दो सेकंड के लिए और भून लेंगे ताकि जो भी पत्ता गोभी ने पानी छोड़ा है ना पचपची सी ना लगे, क्योंकि पत्ता गोभी जो होती है ना वो जब अगर अच्छे से पकी ना हो या फिर भुनी ना हो तो पचपची लगती है, तो पचपची ना लगे, इसीलिए मैं इस तरीके से कंटिन्यूसली चलाते हुए इसे भून रही हूँ। हाई फ्लेम पे भून सकते हैं और ये एकदम क्रिस्पी करारी, अभी आप देखिएगा भूनने के बाद कलर टोटली चेंज हो जाएगा।
तो देख सकते हैं। तो लीजिए भाई, कलर एकदम चेंज हो गया है और पत्ता गोभी में भी हल्की गोल्डन जो है लेयर आ गई है। तो बस एक दो सेकंड के लिए हाई फ्लेम पे भूनेंगे ना तो इस टेक्सचर और कलर की ये हो जाएगी। तो चलिए अब गैस को करते हैं बंद, फटाफट से हरा धनिया गार्निश कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, जब हम पत्ता गोभी की नॉर्मल सब्जी डेली यूज़ में बनाते हैं ना, तो क्या करते हैं, सीधे तेल डालते हैं, प्याज, लहसुन, हरी मिर्च, टमाटर वगैरह ऐड करके फटाफट से आलू और पत्ता गोभी को डाल देते हैं। तो सब्जी तो बनती है, लेकिन ये वाला टेस्ट नहीं आएगा जो इस रेसिपी को बनाने में आपको आएगा। बहुत ही सोंधी, एकदम बढ़िया, परफेक्ट, कहीं से कच्चापन नहीं मालूम देगा। मसाले भी बिल्कुल बैलेंस डाले हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। तो ये सब्जी बहुत ही सिंपल, लेकिन नॉर्मल सब्जी से काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है, क्योंकि हमने इन्हें फ्राई करके बनाया है, बहुत ही कम तेल में फ्राई किया है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।